Hello friends, welcome you all on YouTube channel smart exam preparation में डॉक्टर सत्येंद्र त्रिपाठी। दोस्तों आपको बता दूं कि आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है उन सभी लोगों के लिए जो लोग भी PhD करना चाहते हैं। आ, दोस्तों यहाँ पे आ, जो लोग केवल आ, मास्टर डिग्री किया हुआ है वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं, और जो लोग एग्जाम्प्टेड कैटेगरी में आते हैं दोस्तों वो लोग भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो आगे हम लोग डिटेल में बात करेंगे एलिजिबिलिटी के रिगार्डिंग। और उसके पहले यहाँ पे हम लोग सब्जेक्ट की लिस्ट देख लेते हैं, जिससे आपको ये पता चल सके कि आपका सब्जेक्ट यहाँ पे है अभी या फिर नहीं है, और आपके सब्जेक्ट में यहाँ पे सीट अवेलेबल है या फिर नहीं है। ठीक है, जिससे आपको ये भी पता चल सके कि आपके काम का ये वीडियो है या फिर नहीं है। यदि आपके काम का वीडियो नहीं है तो चाहे तो वहीं से इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड अभी हम लोग बात कर लेते हैं सब्जेक्ट की लिस्ट की। और दोस्तों एक इंपॉर्टेंट बात आपको और बताते हैं कि भाई रिसेंट में डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ के द्वारा PhD admission के लिए नोटिफिकेशन आए हुए हैं। तो दोस्तों उन यूनिवर्सिटीज़ से रिलेटेड जो है PhD admission से रिलेटेड कुछ वीडियोस हमारे यूट्यूब चैनल पे अवेलेबल हैं। यदि आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं उन यूनिवर्सिटी के एडमिशन के बारे में, तो आप चाहें तो उन वीडियोस को हमारे चैनल के पेज या फिर चैनल के प्लेलिस्ट से जाकर के देख सकते हैं, या कोशिश करेंगे कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी जो है उन वीडियोस के लिंक आपको प्रोवाइड कर देंगे, जिससे कि आप उन सारे वीडियोस को देख सकेंगे। तो दोस्तों हम लोग देख लेते हैं पहले सब्जेक्ट की लिस्ट। यहाँ पे जो है जैसा कि आप देख सकते हैं दिया हुआ है details of second notification for PhD program 2022। ठीक है, और दोस्तों इसमें जो है वैकेंट पोजीशन की बात की गई, वैकेंट सीट्स जो है यहाँ पे जैसे कि दिया हुआ है एससी या फिर एसटी या फिर अनरिजर्व कैटेगरी के लिए जो है after completion of first phase of admission. ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं सब्जेक्ट की यदि बात करें तो फर्स्ट नंबर पे देख सकते हो एंथ्रोपोलॉजी है। और दोस्तों आगे यहाँ पे वैकेंसी पोजीशन दी हुई है, इसमें अनरिजर्व एसटी एंड एससी की। ठीक है, तो आप देख लें कि आपके कैटेगरी में यहाँ पे सीट अवेलेबल है भी या फिर नहीं है। ठीक है, तो जैसे फर्स्ट नंबर पे आपने देखा एंथ्रोपोलॉजी है, उसके बाद आयुर्वेदा, उसके बाद बायोटेक्नोलॉजी एंड बायोइन्फॉर्मेटिक्स, उसके बाद फोर्थ नंबर पे देख सकते हैं केमिस्ट्री, उसके बाद computer science, then computer science and engineering, उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग और इलेक्ट्रॉनिक्स, उसके बाद electrical and electronic electronics engineering, उसके बाद Education, then tenth number पे देख सकते हैं एनवायरमेंटल साइंस एंड इंजीनियरिंग, उसके बाद history, home science, library and information science, उसके बाद फोर्टीन नंबर पे देख सकते हैं लाइफ साइंस, फिफ्टीन नंबर पे देख सकते हैं मैनेजमेंट, then उसके बाद जो है मैथमेटिक्स, उसके बाद नर्सिंग, फिजिक्स, और उसके बाद जो है नर्सिंग के बाद जो है फिजिक्स है एटीन नंबर पे, और नाइनटीन पे देख सकते हैं स्टेटिस्टिक्स। ठीक है, तो इस तरह से दोस्तों ये नाइनटीन यहाँ पे टोटल सब्जेक्ट्स की बात की गई है, और आप सीट्स जो है अपने कैटेगरी के अकॉर्डिंग यहाँ पे देख लेंगे सीट है कि नहीं है। ठीक है, अब हम लोग देख लेते हैं कि आखिर ये किस यूनिवर्सिटी का PhD notification आया हुआ है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं ये सांभल ये संबलपुर यूनिवर्सिटी है जो कि ओडिशा में है। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं ये डेट की यदि बात करें तो इसमें जो नोटिफिकेशन में डेट मेंशन है ये चौबीस एक दो हज़ार तेईस की है। ठीक है, देख सकते हैं यहाँ पे second notification for PhD program 2022 of Sambalpur university against vacant seats. ठीक है, ये वैकेंट सीट्स के ऐसे हैं सीट्स जो हैं उनके लिए जो है यहाँ पे आ, ये एप्लीकेशन फॉर्म इनवाइट किया गया है PhD प्रोग्राम 2022 के लिए संबलपुर यूनिवर्सिटी में। ठीक है, और यहाँ पे जो है बात करें हम लोग, जैसा कि ये कैटेगरी की बात की गई है, जो कि पहले भी हमने देखा कि एससी या फिर एसटी या फिर अनरिजर्व कैटेगरी के लिए जो है दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो ये दिया हुआ है कि फॉर डिटेल ये subject, availability of seat, application procedure, eligibility, important dates, इन सारे डिटेल्स के लिए जो है या फिर सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन फॉर्म के लिए uh, ये कैंडिडेट को एडवाइस किया जाता है कि ये यूनिवर्सिटी की वेबसाइट जो यहाँ पे दी है उस पर विजिट करिए सत्ताईस एक दो हज़ार तेईस। ठीक है, यहाँ पे एक बार आपको यूनिवर्सिटी की वेबसाइट बताते हैं, W W W dot S U N I V dot A C dot in. एक बार फिर से आपको जो है यूनिवर्सिटी की वेबसाइट बताते हैं, W W W dot S U N I V dot A C dot in. तो दोस्तों ये यूनिवर्सिटी की वेबसाइट है। अब आगे हम लोग देख लेते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट बातें जो दी गई हैं। दोस्तों यहाँ पे डिटेल्स ये सब्जेक्ट में जो है सब्जेक्ट में ये सीट्स दिया हुआ है, ठीक है। तो ये ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं। एलिजिबिलिटी की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे जैसा दिया हुआ है कि आपका जो है जैसा मास्टर डिग्री 55% के साथ हो, या फिर जो है यहाँ पे कुछ कैटेगरी की बात की गई, जैसे 5% रिलैक्सेशन की। तो दोस्तों ये जैसा कि आप देख सकते हो दिया हुआ है कि यदि आप बिलोंग बिलोंग करते हो एससी या फिर एसटी या फिर डिफरेंटली एबल्ड कैटेगरी में जो है, या फिर ऐसे लोग जो जैसा दिया है those who obtained their masters degree before 19 September 1991 shall be given a relaxation of 5%, ठीक है। तो मतलब ऐसे लोगों फाइव परसेंट मार्क्स के रिलैक्सेशन की बात की गई है ऐसे uh, लोगों के लिए, मतलब इन कैटेगरीज में यदि आप आते हो तो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जैसा दिया हुआ है एंट्रेंस टेस्ट की यदि बात करें तो ये बाईस दो दो हज़ार तेईस को जो है मॉर्निंग में ग्यारह बजे जैसा कि दिया हुआ है कि ये टेस्ट होगा, एंट्रेंस टेस्ट, ठीक है। और एक बार ये देख लेते हैं कि इसका जो एग्ज़ाम रहेगा, जैसे इसमें बात की गई है ये जो टेस्ट होगा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन इसमें रहेंगे और टू आवर्स का ये पेपर होगा, ठीक है। रिजर्वेशन ऑफ सीट्स की बात की गई है, यदि आप रिजर्वेशन आप पे अप्लाई होता है तो उसको आप देख लें, इसमें जैसा बात किया गया है। दोस्तों केवल जो इंपॉर्टेंट बातें हैं केवल मैं उसको बता रहा हूँ, ठीक ठीक है, क्योंकि जिससे ये शॉर्ट में वीडियो हो जाएगा। दोस्तों एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं ये दिया हुआ है टू थाउजेंड फ़ी की बात की गई है, ठीक है। और इसके बाद आगे देख सकते हैं एग्जाम्पशन फ्रॉम एंट्रेंस टेस्ट की बात करें तो यहाँ पे जैसा दिया हुआ है आप देख सकते हो, आ, ये यदि आप इन वेरियस कैटेगरीज में आते हो तो आप एग्जाम्प्टेड रहोगे। इसमें फर्स्ट हमारे अकॉर्डिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसको मैं बता देता हूँ। वैसे सारे ही इंपॉर्टेंट हैं, आप पे जो अप्लाई होता हो आप देख लें। जैसे कि यहाँ पे बात किया गया पहले जो पॉइंट में एग्जाम्पशन कैटेगरी की बात करें तो ऐसे लोग जो यूजीसी या फिर C S I R NET qualifying हैं, ठीक है, आ, या फिर GATE exam, D S T inspired and such other national level examination conducted by UGC, ICAR, ICMR, CSIR, ICSSR and other such national bodies and candidates who are eligible to get a fellowship from national or state level organizations, ठीक है। मतलब यदि आप इन कैटेगरीज में इस तरह के एग्जाम से यदि आप क्वालिफाई किए हैं या फिर आप, आपके पास कोई फेलोशिप हो, ठीक है, आ, तो इन दैट केस आप जो है एंट्रेंस एग्जाम से एग्जाम्पशन होंगे यदि आप इन कैटेगरीज में आते हो, जैसा कि फर्स्ट नंबर पे जो दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद जो है ऐसे कैंडिडेट जो सेकंड नंबर पे देख, देखें तो एम फिल या फिर एम टेक या फिर एम डी या फिर एम एस, इस तरह के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए बात की गई, तो आप देख लें आप यदि आप इन कैटेगरीज में आते हो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एग्जामिशन फ्रॉम कोर्स वर्क की बात की गई, कोर्स वर्क से किन लोगों को एग्जाम किया जाएगा तो इसको भी आप देख लें एक बार जो है, ठीक है। अब उसके बाद दोस्तों यहाँ पे फाइनल सिलेक्शन की बात की गई है, ठीक है, तो इसको आप देख सकते हो जैसा कि दिया हुआ है। The final merit list of the successful candidate shall prepared by nodal center by uh, assigning weightage of 70 marks to the candidates uh, past academic career and 30 marks to the viva voce uh, test, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से जो है यहाँ पे ये 70 मार्क्स और 30 मार्क्स की बात की गई है, ठीक है।
उसके बाद आगे देख सकते हो जैसा दिया है, at the time of viva voce the candidate are expected to discuss their research interest और एरिया, ठीक है। मतलब वाइवा वोसे के टाइम पे जो है आपसे ये एक्सपेक्ट किया जाएगा आपके रिसर्च इंटरेस्ट या फिर एरिया के बारे में जो है नॉलेज, ठीक है। फिर आगे दिया गया है for qualifying a candidate needs to secure at least fifteen marks in the viva voce test, ठीक है। क्वालिफाई करने के लिए जो है कैंडिडेट को एटलीस्ट फिफ्टीन मार्क्स जो है वाइवा वोसे में लाना रहेगा, जैसे कि दिया हुआ है। और दोस्तों उसके बाद जो है आगे आप देख सकते हो कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स दी हैं। अभी हम लोग यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे भी चल के देखेंगे कि कहाँ से जाकर के इस PhD notification को आप देख सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे पहले इंपॉर्टेंट डेट्स देख लेते हैं जैसा कि दिया हुआ है। कमेंसमेंट ऑफ ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की बात करें तो दोस्तों ये सत्ताईस एक दो हज़ार तेईस से जैसा कि दिया हुआ है आफ्टर टू पी एम, ठीक है। तो मतलब इस डेट से जो है ये रजिस्ट्रेशन की बात की गई ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की। फिर last date of online registration की बात करें तो ये पाँच फरवरी दो हज़ार तेईस की शाम पाँच बजे तक दिया गया है। फिर last date of submission of hard copy of application along with other documents की बात की है सात फरवरी दो हज़ार तेईस, ठीक है, की शाम चार बजे तक, ठीक है। ये द लास्ट डेट, ये हार्ड कॉपी के संबंध में बात की गई कि जो एप्लीकेशन की हार्ड कॉपी रहेगी और सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ आपको जो है सात फरवरी दो हज़ार तेईस तक मतलब आपको जो है सेंड कर देना, वहाँ पहुँच जाना चाहिए यूनिवर्सिटी। उसके बाद अलग अलग और यहाँ पे दिए हुए हैं जैसे एडमिट कार्ड के regarding, date of entrance test, ये सारी चीज़ें आप देख लें फ्रेंड, यहाँ पे डेट दिए हुए हैं, ठीक है। डेट ऑफ वाइवा वोसे की बात करें तो ये एक मार्च दो हज़ार तेईस दिया हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से जो है ये सारे इन्फॉर्मेशन हम लोगों ने देखना देखा जो है। अब हम लोग चलते हैं यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे और देख लेते हैं कहाँ से जाकर के इस PhD notification को आप देख सकते हैं। दोस्तों एक इंपॉर्टेंट बात आपको और बताते हैं कि यदि आप PhD entrance exam की प्रिपरेशन करो या फिर नेट या फिर SET या स्लेट एग्जाम की प्रिपरेशन करो तो दोस्तों उससे रिलेटेड कई सारे वीडियोस हमारे यूट्यूब चैनल पर ऑलरेडी अवेलेबल है। यदि आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल के पेज या चैनल के प्लेलिस्ट से जाकर के देख सकते हैं, या कोशिश करेंगे कि उन सारे वीडियोस के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर देंगे, जिससे कि इजीली आप उन सारे वीडियोज़ को देख सकेंगे, ठीक है। तो दोस्तों अब हम लोग चलते हैं यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पे और देखते हैं इस नोटिफिकेशन को कहाँ से आप देख सकते हो जाके। फ्रेंड्स जैसा देख सकते हैं अभी हम लोग संबलपुर यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे हैं। दोस्तों ये जैसा कि दिया हुआ है ग्रेड ए बाई नैक, ठीक है, नैक के द्वारा ए ग्रेड ये एक्रेडिटेड यूनिवर्सिटी है। दोस्तों इसकी वेबसाइट के बारे में आपको बताते हैं, S U N I V dot A C dot in जो इसकी वेबसाइट है। दोस्तों इस पर जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे जो है ये बात की गई है, जैसा कि आप देख सकते हैं PhD प्रोग्राम 2022 की बात जैसे किया गया है, या फिर एडमिशन सेक्शन में भी आप जाकर के देख सकोगे इसको जो है, ठीक है। दोस्तों इसको देख लेते हैं हम लोग कहाँ से जाकर के आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हो ये दिया हुआ है 27 जनवरी 2023 के डेट में, जैसा online apply for second notification for PhD program 2022 की बात की गई है, और 25 जनवरी 2023 के डेट में दिया गया है second notification for PhD program 2022, जो कि हम लोग इस नोटिफिकेशन को देखे, ठीक है, देखे थे अभी जो है। तो दोस्तों यहाँ से आप इसको जो है देख सकते हो जा करके। तो दोस्तों इस तरह से उम्मीद करते हैं कि आज का वीडियो आप सभी लोगों के लिए काफ़ी यूजफुल और इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। दोस्तों यदि आपको आज का वीडियो यूजफुल इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो जरूर से वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स में भी शेयर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बेनिफिट हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इन्फॉर्मेशन मिल सके। और फ्रेंड्स यदि आप इस चैनल पर फर्स्ट टाइम हो, यदि आपको लगता हो कि ये चैनल आपके लिए यूजफुल इन्फॉर्मेटिव हो सकता है, तो चाहे तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं।
और फ्रेंड्स एक, एक इंपॉर्टेंट बात आपको और बताते हैं कि आप आ, खुद से भी जो है ये संबलपुर यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जा करके जो भी डिटेल्स आपको इस वीडियो में प्रोवाइड किया गया आप खुद से आ, वो वेरीफाई कर लें, चेक कर लें, पढ़ने समय सेटिस्फाई होने। और यदि आपको लगता है कि इस फॉर्म को अप्लाई करना चाहिए तभी आप अप्लाई करें, अदरवाइज ना करें, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे हम लोग किसी अदर इन्फॉर्मेशन के साथ। दोस्तों इतना पेशेंस के साथ आज का वीडियो वॉच करने के लिए thank you, thank you so much friends.